नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आर्टिकल 370 हमेशा के लिए खत्म हो गया है और अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोग पहली बार अपने हाथों से अपनी तकदीर लिखने को आज़ाद हैं। पीएम मोदी ने ये बात एक मीडिया चैनल को दिए गए इंटरव्यू में कही। पीएम मोदी ने इंटरव्यू में कहा कि एक भाजपा कार्यकर्ता, मुख्यमंत्री और पीएम रहते हुए उन्होंने जो भी काम किया उसमें हमेशा देश को सबसे आगे रखा है। पीएम ने दो तक देश को विकसित बनाने का एक फॉर्मूला दिया, ज्ञान, जिसमें जी का मतलब गरीब, वाई का मतलब युवा, ए का मतलब अन्नदाता और एन का मतलब नारी शक्ति है। पीएम ने कहा कि हम ज्ञान पर ध्यान देंगे, ज्ञान को सम्मान देंगे तो विकसित भारत बनेगा। पीएम बोले कि हमारी संसद में राष्ट्रीय स्तर पर जम्मू कश्मीर को रिप्रेजेंट किया जा रहा है। लोकल स्तर पर पहली बार हम लोकतंत्र को जमीनी स्तर तक लेकर जा पाए हैं। यहाँ पर तीन लेवल वाला पंचायती राज सिस्टम लागू है और जमीनी स्तर पर पैंतीस हजार नेता चुने गए हैं। हम इन चुनावों की अहमियत कम क्यों समझते हैं? उन्होंने कहा कि केंद्र ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बहुआयामी अप्रोच अपनाई है। सरकार का फोकस इस क्षेत्र में सुरक्षा बढ़ाने, विकास करने, इंफ्रास्ट्रक्चर और ह्यूमन कैपिटल में निवेश करने के साथ सरकारी प्रक्रियाओं को सुधारने पर है। हम यहाँ के लोगों के जीवन स्तर बढ़ाकर, आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा देकर और रोजगार के अवसर पैदा करके इस क्षेत्र में हमेशा के लिए शांति, स्थिरता और समृद्धि लाने के रास्ते पर है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।